लहर बड़ी करारी है, चीलम पे साइकिल भारी है।
बनारस की धरती पर आधी रात को कौन जाता है और बाबा विश्वनाथ का दर्शन करने के बहाने मणिकर्णिका घाट पर बैठकर चीलम पीने का काम कोई करता है तो ये बनारस की जनता जान रही है कि कौन चीलम पीता है। लहर बड़ी करारी है और चीलम पर साइकिल भारी है।
चीलम पे साइकिल भारी है।
इस नारे के साथ हम लोग अपने विधानसभा में आप लोग के पास आए हैं। आप लोग आशीर्वाद बनाइए कि हम लोग जो है विजयी हो 7 तारीख के बाद 10 तारीख को विजयी हो।
चुनावी माहौल तो यूपी में अपने चरम पर पहुंच गया है, लेकिन जब तक चुनावी माहौल में बनारस के रस का तड़का ना लगे तो भैया क्या खाक बनारस में चुनाव है। तो गुरु 7 मार्च को यूपी में आखिरी फेज में varanasi में चुनाव होने हैं, लेकिन चुनाव प्रचार खत्म होने के पहले UP Tak को यहां के मैदागिनी इलाके में Samajwadi Party के दो समर्थक दिख गए। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि आखिर इन दोनों लइका लोगन के बारे में हम आपको क्यों बता रहे हैं, तो मामला है इनके हाथ में ये कटआउट जिस पर लिखा है चिलम पर साइकिल भारी है। वैसे बनारस को अल्हड़ और मस्त मौला फकीरियत वाला शहर यूं ही नहीं कहते हैं, क्योंकि देश दुनिया में हवा में तैरती बातें यहां पर धरातल में हकीकत रूप ले लेती हैं। और अगर माहौल चुनाव का हो तो फिर क्या ही पूछना। न केवल उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव बल्कि उसके पहले से ही सपा मुखिया Akhilesh Yadav चिलम को लेकर आखिर जिसको तंज कसते हैं यह किसी से छुपा हुआ नहीं है। तो वहीं पीएम modi की ओर से साइकिल को आतंकवाद तक से जोड़ दिया गया था। इन सारे आरोप प्रत्यारोप के बीच में यह सवाल उठना लाजमी है कि उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के नतीजों में आखिर साइकिल भारी पड़ेगी या चिलम, ये तो 10 तारीख को ही पता चलेगा। लेकिन इस चिलम और साइकिल वाले कटआउट को लिए इन दोनों गुरु लड़कों से हमने बात की तो सुनिए उन्होंने क्या कहा।
ये कटाव हम लोग आज बनवाए हैं और आज दक्षिणी विधानसभा में छात्र नौजवानों के लिए एक मैसेज देना चाह रहे हैं कि अपने विधानसभा में कि लहर बड़ी करारी है, चीलम पर साइकिल भारी है। मेरा तात्पर्य सीधा सीधा इस विधानसभा में माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष चुनाव चिन्ह साइकिल को लेकर है और इस विधानसभा से जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष प्रत्याशी उतारे हैं, जैसा कि आप जान रहे हैं कि पिछली बार के जो विधायक थे, जो मंत्री बने, जिनको सरकार ने मंत्री बनाया और ये चुनाव जो है मंत्री बनाम महंत हुआ है। और हमारे महाविद्यालय में वो चूँकि महाविद्यालय के महामंत्री पूर्व में रह चुके थे, लेकिन 5 साल उन्होंने कोई कार्य नहीं किया, 5 साल कोई कार्य नहीं किया। और मैं भी उसी महाविद्यालय का छात्र संघ का अध्यक्ष रहा और इसी वजह से हरिश्चंद्र महाविद्यालय के हजारों हजार छात्र छात्राएं नाराज है। और कहने का मतलब ये जो चीलम पर है तो मुझे कुछ सुनने में आता है और जनता भी ये जानती है कि चीलम कौन पीकर काम करता है। बनारस की धरती पर आधी रात को कौन जाता है और बाबा विश्वनाथ का दर्शन करने के बहाने मणिकर्णिका घाट पर बैठकर चीलम पीने का काम कोई करता है तो ये बनारस की जनता जान रही है कि कौन चीलम पीता है। और चीलम पर साइकिल भारी का कहने का मतलब है कि आज पूरे प्रदेश में राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री akhilesh yadav जी का जो हवा चल रही है और थोड़ा दक्षिणी विधानसभा में किशन दीक्षित जी का जो छात्र छात्राओं पर, महिलाओं पर, नौजवानों का जो उत्साह देख रहे हैं कि आज हर वर्ग, चाहे वो मुस्लिम हो, नौजवान हो, छात्र हो, हिंदू हो, सभी वर्ग के लोग उनको वोट देने के लिए उत्साहित हैं। और ये
ये कितना कटआउट आपने बनवाया है? और
इसमें का हम लोगों ने कटआउट लगभग 10 कटआउट बनवाए हुए हैं। हर क्षेत्र गली मोहल्ले में हम लोग जो है इसको लेकर घुमवा रहे हैं और ये जो है लगातार 7 तारीख तक चलता रहेगा।
वैसे इस लाइन का प्रयोग अखिलेश यादव खुद अपनी रैलियों में कई बार कर चुके हैं, लेकिन अब देखना होगा कि आखिरी फेज के 7 मार्च के चुनाव में आखिर क्या होने वाला है। और 10 मार्च को आए नतीजों में दिलचस्प होगा ये देखना कि किसकी किस्मत का तारा चमकता है। varanasi से रोशन जायसवाल की रिपोर्ट, UP Tak।